Let's start with question number 4. It says diameter of a roller is 84 centimeter. Its length is 120 centimeter. तो रोलर आपने देखा होगा ग्राउंड्स में यूज़ किए जाते हैं फॉर गार्डनिंग पर्पस और जहाँ पे मतलब रोलिंग की ज़रूरत होती है प्ले ग्राउंड्स में, तो येस उसको चपटा करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। अब यहाँ पे आपने देखा है कि आपको दिया हुआ डायमीटर 84 cm, आपको दी हुई है इसकी लेंथ, रोलर की लेंथ दी हुई है 120 centimetre and they are saying कि वो 500 कंप्लीट रेवोल्यूशन लेगा to level up play ground. एक प्ले ग्राउंड है उसको पूरा उसने क्या करना है, पूरा 500 कंप्लीट रेवोल्यूशंस लेता है वो पूरे लेवल करने के लिए, ठीक है। अब हमें बोला जा रहा है कि एरिया निकाल के दिखाओ इसका, तो एरिया कैसे निकलेगा, हमें ये तो पता होना चाहिए कि ये एक बार जब रोटेट कर रहा है तो कितना एरिया कवर कर पा रहा है, एक रोटेशन में कितना एरिया कवर कर पा रहा है, उसी से हम 500 का निकाल लेंगे। तो सबसे पहले तो आप क्या करो, आंसर हमें चाहिए मीटर स्क्वायर में और हमें दिया हुआ वैल्यूज़ जो है हमारी वो किस में, सेंटीमीटर में है, तो इसको हम कन्वर्ट कर लेते हैं डायरेक्टली। तो डायमीटर आपका 84 है, रेडियस कितना हो जाएगा, half of it which is 42 centimetre. Height कितनी हो जाएगी आपकी, 120 cm. तो आपके पास आर भी है, एच भी है, और सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात ये आती है कि आपने सी एस से लगाना है या टी एस से निकालना है। तो यहाँ पे आपका सी एस से लगेगा। क्यों सी एस से लगेगा? क्योंकि इन साइड वाले सर्कल्स का कोई रोल है ही नहीं यहाँ पे, no role of these two side circles है। बस आपका काम किसका है, सी एस ए का, और ये जो जगह बेसिकली लेवल करने के काम आती है। तो बस आपने क्या करना है, you have to apply two pi R H, जिससे कि आपको ये पता चल जाएगा कि जब ये एक रोटेशन ले रहा है तो कितना एरिया लेवल कर रहा है, राइट। तो area of play ground levelled in taking one complete revolution, तो which is equal to two pi R H. Two की वैल्यू एज इट इज़, पाई आपके पास ट्वेंटी टू बाई सेवन है, आर की वैल्यू आपके पास फोर्टी टू है। सॉरी, यहाँ पे हम इसको पहले कन्वर्ट करते हैं क्योंकि आगे जाके प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो मीटर में करेंगे 42 को 100 से डिवाइड, तो you will get 0.42 metre, और हाइट क्या हो जाएगा 1.2 मीटर, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यूज़ प्लेस कर देते हैं अपनी, 0.42 and times it with 1.2, इसको मल्टीप्लाई करो and you will get the answer for it. तो सबसे पहले आप क्या करोगे, कैसे सॉल्व करोगे इसे, सबसे पहले न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कर दो, 44 आ जाएगा two into two, forty four into zero point four two into one point two, तो आपका आंसर आ रहा है twenty two point one seven six. अब इसी को हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे 7 से, तो हमारे पास फाइनल आंसर आ रहा है three point one six eight metre square.
अब उसने टोटल रेवोल्यूशंस कितने लिए हैं? 500। तो एरिया ऑफ 500 रेवोल्यूशंस कितना हो जाएगा वो देख लेते हैं, मल्टीप्लाई कर देंगे 1 वाली वैल्यू से। सो इट इज़ 500 into 3.168, मल्टीप्लाई इट, आपको आंसर मिल जाएगा इसका। It is coming out to be 1584 metre square. And yes, इतना एरिया ऑफ प्ले ग्राउंड है इसका मतलब, ठीक है। जितना उसने रोल किया ना, हमें पता चल गया कि कितना एरिया वो कवर कर सकता है इन 500 revolutions. It is 1584 metre square. बस आपने ये ध्यान रखना है कि सी एस से कब लगाना है, टी एस से कब लगाना है। इस केस में तो आसान था कि सी एस से पता चल गया आपको कि रोलर का काम साइड वाले सर्कल से कुछ भी नहीं है, है ना, तो इसलिए I used C S A in this case. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 5।